हेलो दोस्तों, जो Royal Enfield है वो 85 परसेंट मार्केट शेयर होल्ड करता है मिडल वेट सेगमेंट में। चेन्नई बेस्ड मैन्युफैक्चरर एग्रेसिवली काम कर रहा है अपने प्रोडक्ट्स पे। उसी से पता चलता है कि एक के बाद एक ये नए प्रोडक्ट्स मार्केट में लॉन्च करे जा रहे हैं। और ये काफ़ी ज़रूरी भी हो गया है क्योंकि कोई ना कोई इन्हें टक्कर देने में लगा पड़ा है, कोई ना कोई इनको डिथ्रोन करने में लगा पड़ा है, चाहे वो जावा हो, यज़दी हो या टी वी एस हो। और अब तो फ्यूचर में इनको हीरो मोटोकॉर्प और बजाज से भी चैलेंज मिल सकता है। तो अभी अगर हम लोग Royal Enfield के प्लान्स की बात करें तो अगले नेक्स्ट फाइव इयर्स तक उनका प्लान है कि वो हर क्वार्टर में एक ना एक प्रोडक्ट कम से कम लॉन्च करें। फ़िलहाल अभी की बात करें तो सब चीज़ें प्लान के हिसाब से ही जा रही हैं क्योंकि ऑलरेडी इन्होंने स्क्रैम फोर डबल वन और hunter थ्री फिफ्टी को लॉन्च किया था। और अगर हम लोग नेक्स्ट बात करें कि नेक्स्ट क्या है Royal Enfield की तरफ से, तो वो है Himalyan 450 और Bobber 650, जो कि एक साथ टेस्टिंग के दौरान स्पॉट की गई हैं। अगर हम लोग सबसे पहले Himalyan 450 की बात करें तो उसमें उसकी जो अपेयरेंस है वो काफ़ी राउंड है as compare to Scram four double one. Design जो रैक्स का डिज़ाइन है वो भी राउंड अपेयरेंस दे रहा है, वाइल जो रियर रैक है वो टेस्ट म्यूल में नहीं देखा गया। हो सकता है कि वो लोग ऐसे नेसेसरीज इसको दें एज एन ऑप्शनल, जो लोग लगवाना चाहें वो लगवा सकते हैं और जिनको नहीं चाहिए वो एज ए स्टैंडर्ड ही उठा लें, क्योंकि हर कोई लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल पे नहीं जाता है। अगर हम लोग अदर चेंजेस की बात करें तो इसमें आपको नया फ्यूल टैंक डिज़ाइन देखने को मिलेगा, single piece saddle, compact exhaust और लॉन्गर फ्रंट ब्रेक। इसके अलावा इसमें round headlamp, rear view mirrors और वायर्ड स्पोक व्हील्स जो है वो रेट्रो बेस्ड है। सबसे सिग्निफिकेंट अपडेट जो इसमें आपको देखने को मिलेगा वो है इसका 450 सीसी का इंजन, जो कि जनरेट करेगा अराउंड 40 बी एच पी की पावर और 45 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। तो ये तो थी आपकी अपकमिंग Himalyan 450 के बारे में कुछ डिटेल्स। अब हम बात करते हैं Bobber 650 की। तो Bobber 650 जो है ये परफेक्ट रहेगी क्रूजिंग के लिए। खाली चौड़ी सड़कें, वहाँ पर आप आसानी से इसमें क्रूज़ कर सकोगे। तो इसकी जो रोड प्रेजेंस है काफ़ी ज़बरदस्त है, काफ़ी बड़ी बिग बाइक वाली फील देगी आपको, हार्ले टाइप। और अगर एज़ पर रिपोर्ट्स अगर हम लोग देखें तो रिपोर्ट्स के हिसाब से इवन एट हाई स्पीड्स इसमें एज सच कोई वाइब्स या टर्बुलेंसेस नोटिसेबल नहीं है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। अगर इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको round headlamp, rear view mirrors, classic tear drop shaped fuel tank, single piece seat, dual chrome exhaust, broad rear mudguard और सर्कुलर टेप टेल लैम्प और टर्न इंडिकेटर्स मिलेंगे। साथ ही इसमें डुअल डायल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा जो कि सिमिलर रहेगा मीटियोर 350 की तरह। इसमें जो छोटा वाला डायल होगा ना इंस्ट्रूमेंट डायल में से, वो हो सकता है कि वो ट्रिपल नेविगेशन स्क्रीन हो।
अगर बाइक के कंफर्ट की बात करें तो काफ़ी कंफर्टेबल है राइडिंग पोजीशन। साथ ही इसमें आपको पुल बैक हैंडल बार और फॉरवर्ड सेट फुट पैक्स भी देखने को मिलेंगे। यूएसडी फोक्स जो हैं वो काफ़ी सेफ़र रहेगा राइडिंग के दौरान, वो भी आपको इसमें मिलेंगे। वैसे टेस्ट म्यूल के अंदर एज सच कोई वाइज़र देखने को नहीं मिला है, पर हो सकता है कि आपको एज एन एसेसरीज़ वो देखने को मिल जाए। अगर हम लोग इसके इंजन स्पेक्स की बात करें तो Bobber 650 will be powered by 648 cc parallel twin motor जो कि जनरेट करेगी अराउंड 47.5 पीएस की पावर और 52 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स देखने को मिलेगा। और पॉसिबल है कि इंजन में कुछ ट्यूनिंग की जाए, क्योंकि ये क्रूज़र है होगी एक, तो क्रूजिंग के हिसाब से ही इसके इंजन को ट्यून किया जाएगा। अगर हम लोग इसकी प्राइजेस की बात करें तो एक्सपेक्टेड प्राइस इसका रहने वाला है three to three point five lakhs. और वैसे हाल ही में Royal Enfield ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे इसका एक Himalyan 450 का टीज़र जारी किया था, तो स्पेकुलेशन है कि आपको बहुत ही जल्द ये बाइक शोरूम में देखने को मिल जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.